तो दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत मैं करना चाहूँगा बिहार की एक खबर से, जहां पर नालंदा डिस्ट्रिक्ट से ये पता चला है कि बजरंग दल के कुछ लोगों ने नालंदा डिस्ट्रिक्ट के अंदर, बिहार शरीफ ब्लॉक के अंदर दुकानों पे भगवा झंडे लगाने का काम किया है, डिमार्केशन करने का काम किया है। जो रेड़ी वाले होते हैं, जो ठेले वाले होते हैं, उनके ऊपर भगवा झंडे लगाए हैं। ये काम पहले भी किया जा रहा था दिल्ली के अंदर, लेकिन अब बजरंग दल सीधा सीधा इसमें सामने आने लग गया है हमारे। वहीं साथ में वहाँ के लोगों से भी ये अपील करी गई कि भाई जो भी हिंदू लोग हैं वहाँ पे, वो इन झंडे वाली, भगवा झंडे वाली दुकानों से ही सामान ले। अब ये एक तरफ से डिमार्केशन बोलने का काम किया गया आर्टिकल में, लेकिन मैं इसको सीधा सीधा एक डिवाइसिव एक्ट बोलूँगा, डिवाइड करने का काम बोलूँगा, और, और किसी के द्वारा नहीं, ये सीधा सीधा संघ के द्वारा एक डिवाइड करने का सोसाइटी में काम करा जा रहा है। वो काम जिसके ऊपर संघ सालों साल से लगा हुआ था, फिर से कोरोना वायरस आउटब्रेक के अंदर भी ऐसे काम को अंजाम दिया जा रहा है। लेकिन ऐसे काम को अंजाम दिया जा रहा है किस टाइम पे, किस चीज़ के बाद, मतलब सीक्वेंस समझिए, क्रोनोलॉजी समझिए ज़रा। पहले मोदी जी ट्वीट करते हैं यूनिटी ब्रदरहुड के बारे में। वो किस लिए ट्वीट करते हैं? क्योंकि अरब गल्फ कंट्रीज़ के लोग जो हैं वो सवाल उठा रहे हैं कि भाई भारतीय जनता पार्टी आखिरकार ऐसा भेदभाव हिंदुस्तान के मुसलमान के साथ कैसे कर सकती है। उसके बाद और भी बहुत सारे लोग ट्वीट करते हैं, जो यूएई में एम्बेसडर हमारे बैठे हुए हैं वो भी ट्वीट करते हैं ब्रदरहुड के बारे में। फिर कल एक संघ प्रमुख मोहन भागवत का बयान आता है जहां पर वो कहते हैं कि एक आदमी या चंद लोगों की गलती की वजह से पूरी कम्युनिटी को हम लोग बदनाम नहीं कर सकते, या फिर टारगेट पूरी कम्युनिटी को नहीं कर सकते, या फिर ब्लेम भी नहीं कर सकते। इसके अलावा उन्होंने पालघर के बारे में बात करी और और भी बहुत सारी बातें करी, लेकिन मेन जिस जो था बातों का वो ये था कि किसी किसी लोगों की गलती की वजह से पूरे कम्युनिटी को बदनाम करने की कोशिश ना करी जाए। उसके बाद ये हरकतें होती हैं बजरंग दल के द्वारा, और बजरंग दल और कोई अगर करता तो मैं फिर भी समझता, लेकिन बजरंग दल जो कि विश्व हिंदू परिषद का यूथ विंग है, विश्व हिंदू परिषद जो कि जो कि संघ का एक पार्ट है, वहाँ से अगर ऐसे काम हो रहे हैं, ऐसी हरकतें हो रही हैं, तो यकीन सवाल बहुत बड़े बड़े खड़े होते हैं। लेकिन एक कन्फ्यूजन बहुत बड़ा खड़ा होता है निकल के, और वो कन्फ्यूजन जो है आज हमारी वीडियो में शायद गोबर भक्त ही सॉल्व कर पाएंगे। तो उस कन्फ्यूजन को गोबर भक्त ज़रा ध्यान से सुने और उसका जवाब देने का यहाँ पर काम करें, क्योंकि वो बहुत मेजर क्वेश्चन आने वाले समय में होकर निकल सकता है। तो दोस्तों देरी किस बात की, इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब का बटन नहीं दबाया है तो सब्सक्राइब के बटन को तुरंत दबा दो, बेल आइकन को भी तुरंत दबा दो। शुरू करते हैं इस वीडियो को।
तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि एक कन्फ्यूजन बड़ा निकल के खड़ा होने वाला है, क्योंकि एक डिवाइड क्रिएट करा जा रहा है। पहले हमने देखा कि दिल्ली के कुछ मोहल्लों में एक डिवाइड क्रिएट करा गया। जब tablighi jamaat वाला पूरा इंसिडेंट हमारे सामने आया तो उसके बाद बहुत सारी आर डब्ल्यू एज ने दिल्ली के अलग अलग कोनों में ये किया कि वहाँ पर जो मुस्लिम हॉकर्स या फिर स्ट्रीट वेंडर्स थे, सब्जी वाले थे, रेडी वाले थे, उनके घुसने पे मोहल्ले में रोक लगा दी। साथ ही साथ जो हिंदू थे उनके ऊपर झंडे लगाने शुरू कर दिए। इसकी तस्वीरें हमारे सामने आने लग गई कि रेड़ी पे हिंदुत्व के झंडे लगे हुए हैं या फिर रेड़ी पे हिंदू भगवानों के झंडे लगे हुए हैं। ये तस्वीरें मैंने भी आपको दिखाई और ये भी दिखाया कि ऐसी चीज़ें चल रही हैं देश में। ये थी एक तरफ बात जो कि अलग अलग, जो कि मतलब एक तरीके से देखिए अनऑर्गेनाइज तरीके से ये चीज़ें करी जा रही थी, कोई भी एक बैनर के अंडर नहीं करी जा रही थी। आज जो खबर मैंने आपको बताई शुरुआत में, जो बजरंग दल ने करा है वो एक बैनर के अंडर करा जा रहा है, और वो भी तब जब मोहन भागवत कह रहे हैं कि भाई सबको हम ब्लेम नहीं कर सकते, मोदी जी कह रहे हैं हम सबको ब्लेम नहीं कर सकते। अब या तो यहाँ पर जो गोबर भक्त हैं उन्होंने मोदी जी की बात सुननी बंद कर दी है, उन्होंने संघ प्रमुख की बात सुननी बंद कर दी है, या फिर एक डुअल एजेंडा चल रहा है। एक तरफ मोदी जी बोल रहे हैं ब्रदरहुड और यूनिटी, संघ प्रमुख भी बोल रहे हैं कि भाई सबको टारगेट मत करो, वहीं दूसरी तरफ ये बातें तो बोली जा रही है मीडिया के सामने, सोशल मीडिया के ऊपर दिखाने के लिए गल्फ कंट्रीज को, अरब कंट्रीज को, क्योंकि उनसे बहुत सारे संसाधन हमारे को मिलते हैं, बहुत सारे उनसे फ़ायदे हमारे को मिलते हैं। वहीं दूसरी तरफ एक डुअल एजेंडा के अंतर्गत जो ज़मीनी कार्रवाई है वो कुछ अलग तरीके की है। उसमें क्या किया जा रहा है, एक बड़ा डिवाइड क्रिएट करने की कोशिश करी जा रही है, चुन चुन के ढूंढ ढूंढ के लाया जा रहा है कि भाई कहाँ कहाँ हम मेजरली डिवाइड क्रिएट कर सकते हैं, और ऐसे झंडे लगाने का काम, रेडियो पे झंडे लगाने का काम भी शुरू कर चुके हैं। मतलब यार एक बड़े लेवल पे समझ आता है, ठीक है कुछ लेवल था, लेकिन यहाँ पर आप रेडियो पे झंडे लगा रहे हो। ये टाइम आ गया है संघ का, ये टाइम आ गया है मोदी जी का, आपकी वो रेडियो पे झंडे लगवा रहे हैं, इससे ज़्यादा घटिया और कुछ भी नहीं हो सकता। तो ये चीज़, लेकिन बड़ा कन्फ्यूजन ये कि एक खबर और निकल कर आती है बीच में, वहाँ पर ये पता चलता है कि बहुत सारे लगभग दो सौ ऐसे tablighi jamaat के मेंबर्स जो रिकवर कर चुके हैं अपने कोरोना वायरस की बीमारी से, वो ये कह रहे हैं कि हम प्लाज्मा थेरेपी के लिए अपना प्लाज्मा प्लाज्मा ट्रीटमेंट के लिए अपना प्लाज्मा डोनेट करने के लिए पूरी तरीके से रेडी हैं। अब यहाँ पर tablighi jamaat को बहुत बुरी तरीके से हमने खरी खोटी सुनाई, गालियाँ दी और बहुत बातें सुनाई, बहुत बातें बोली, टारगेट किया गया। उसकी वजह से हर मुसलमान को जमाती बोलने का काम भी शुरू कर दिया गया। लेकिन आज जब ये 200 मेंबर, और ये 200 मेंबर तमिलनाडु में बोल रहे हैं, इसके अलावा 40 मेंबर ऐसे भी हैं जो गुजरात में बोल रहे हैं, और भी दिल्ली में ऐसे बहुत सारे मेंबर्स हैं जो कि बोल रहे हैं tablighi jamaat के जो रिकवर हो चुके हैं वो अपना प्लाज्मा डोनेट करने के लिए तैयार हैं। अब ये प्लाज्मा ट्रीटमेंट जो है ये लगातार अपना एक सक्सेस रेट दिखा रहा है, बार बार ये दिखा रहा है कि एक सक्सेसफुल ट्रीटमेंट है और इससे जो जितने भी कोरोना वायरस के पेशेंट्स हैं उनको ठीक करा जा सकता है। जहां पर वैक्सीन्स एक तरफ ये पता चल रहा है कि फेलियर हो रही हैं बार बार, या फिर जो टेस्ट हैं जो बार बार ट्रायल्स हो रहे हैं वो फेल हो रहे हैं, वहीं पर प्लाज्मा ट्रीटमेंट के ऊपर अभी भी एक रिलाई करने का काम हम लोग शायद कर सकते हैं। अब ऐसे में tablighi jamaat के मेंबर्स जब कहते हैं, 200 मेंबर कहते हैं, 40 मेंबर कहते हैं, 500 मेंबर, जितने भी मिला जुला के कहते हैं कि वो लोग अपना प्लाज्मा डोनेट करने को रेडी हैं, और वो भी सरकारों की मांग पे, अरविंद केजरीवाल और और भी सरकारें इस चीज़ की मांग कर रही हैं, तो क्या गोबर भक्त जैसे लोग जिनको कोरोना वायरस हो चुका है, जो ऐसे भक्त हैं जिनको कोरोना वायरस ऑलरेडी हुआ हुआ है, क्या वो उन tablighi jamaat वाले लोगों से प्लाज्मा डोनेट करवाएंगे अपने आप को? क्या वो अपनी जान बचाने के लिए tablighi jamaat वाले लोगों का प्लाज्मा लेने को तैयार होंगे? और ये बात मैं यकीनन आपको कहता हूँ, जो गोबर भक्त बिस्तर पे पड़ा होगा, मौत के बिस्तर पे पड़ा होगा कोरोना वायरस से, वो इस चीज़ के लिए कभी भी इनकार नहीं करेगा। अब इस कमेंट सेक्शन में गोबर भक्त पता नहीं क्या क्या लिखते रहेंगे, उल्टी सीधी बातें लिखेंगे, गालियां भी लिखेंगे बहुत सारी, क्योंकि उनके पास लॉजिक नहीं है देने के लिए। लेकिन सच्चाई ये है कि गोबर भक्त जो हैं, अगर उनको किसी को भी कोरोना वायरस होगा तो tablighi jamaat वाले जो लोग हैं, जो प्लाज्मा देने को अपना तैयार हैं, उनका प्लाज्मा लेने में एक सेकंड भी नहीं हिचकेंगे। और यही लोग हैं ऐसे जो लगातार tablighi jamaat के लोगों को गालियां दे रहे थे। मैं खुद इस चीज़ को लगातार क्रिटिसाइज़ करता आया हूं कि भाई इतनी बड़ी एक गैदरिंग नहीं होनी चाहिए थी tablighi jamaat की, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से हर मुसलमान को जमातिया बोल बोल के यहाँ पर टारगेट किया गया है वो भी सरासर गलत था। और बहुत सारे हिंदू ऐसे कस्टम थे जहाँ पर और दूसरी तरफ भी बहुत बड़ी बड़ी गैदरिंग्स करी गई, तो उनको क्यों नहीं टारगेट किया गया? तो यहाँ पर गोबर भक्तों की एक हिपोक्रेसी बड़ी निकल कर हमारे सामने आएगी। अपने जान के बारे में जब बात आती है तो कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं, चाहे ये प्लाज्मा फिर पाकिस्तान से क्यों ना आए, या फिर कोई मुसलमान या फिर tablighi jamaat वाला मेंबर ये प्लाज्मा क्यों ना दे, लपक के इस प्लाज्मा को ले लिया जाएगा, दो सेकंड भी इस पर सोचा नहीं जाएगा। अब वहीं दूसरी तरफ एक खबर कल और आई जहां पर आगरा, जो कि आगरा की मेयर कह रही है कि वो दूसरा वुहान बनने वाला है, वो आगरा जो योगी आदित्यनाथ के अंडर आता है, वहां पर एक वीडियो सामने आई। आप भी ज़रा इस वीडियो को देखिए, जहां पर ये पता चला कि जो क्वारंटीन हॉस्पिटल्स हैं, जो क्वारंटीन में रहने वाले लोग हैं, उनके साथ किस तरीके का बर्ताव उत्तर प्रदेश की सरकार कर रही है। ज़रा एक बार देखिए इस वीडियो को।
तो दोस्तों देखिए आपने वीडियो, इसके बाद सरकार के ऊपर भी, उत्तर प्रदेश सरकार के ऊपर भी बड़े सवाल खड़े होते हैं और वो सरकार वो सरकार के लोग जो tablighi jamaat को टारगेट करने का काम कर रहे थे, जो मुसलमानों को टारगेट करने का लिटरली काम कर रहे थे, आज उनके अपने प्रदेश में क्या हालत हुई पड़ी है, आगरा जैसी जगह में क्या हालत हुई पड़ी है। अब एक बड़ी एक और कोइंसिडेंस सामने आया है, कोइंसिडेंस कहिए या फिर एक लॉजिक भी कहिए इसके पीछे, कि आगरा और अहमदाबाद दो ऐसी जगहें हैं जो बहुत बड़ा हॉटस्पॉट हमारे देश का बनी हुई है और ये दोनों ऐसी जगहें हैं जहां पर डोनाल्ड ट्रंप विजिट करके गए थे। ये फरवरी की बात है जब पूरा डोनाल्ड ट्रंप का और नमस्ते ट्रंप का इवेंट बनाया जा रहा था, उसकी वजह से हमारे देश को आज कितने कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ रहे हैं इसके बारे में कोई बात नहीं करेगा। आज मोदी जी सीएम्स के साथ मीटिंग कर रहे हैं, चीफ मिनिस्टर्स के साथ बैठे हुए डिस्कशन कर रहे हैं कि लॉकडाउन को कब हटाएंगे, कैसे हटाएंगे। लेकिन मोदी जी यार क्या ज़रूरत है लॉकडाउन के बारे में या कोरोना के बारे में डिस्कस करने की, क्योंकि आपके अपने लोग तो यहाँ पर कम्युनल एजेंडा फैलाने में लगे हैं, प्रोपोगंडा फैलाने में लगे हैं। तो आप आखिरकार पहले इनसे जूझो, पहले इनको समझाओ, आप पहले कोरोना वायरस की बात मत करो। ज़्यादा खतरनाक जो है वो ऐसे लोग हैं हमारे समाज के लिए। अब वहीं जो हमारे देश के मुख्य जहर घोलने वाले लोगों में से कुछ एक हैं, जैसे कि sambit patra, वो एक ट्वीट फिर से करते हैं जहां पर वो लिखते हैं कि बिरयानी ना मिलने पर जमातियों ने वार्ड बॉय को पीट को पीट डाला। इतने सब के बावजूद भी एक ऐसा ट्वीट जिससे कम्युनल हार्मनी खराब हो सकती है। और ये जो ट्वीट करा गया है ये आज तक के एक आर्टिकल के ऊपर ट्वीट करा गया है। आज तक का आर्टिकल ये कहता है, जमातियों पर आरोप, बिरयानी ना मिलने पर वार्ड बॉय को पीट डाला। जमातियों पर आरोप पे sambit patra ये कह देते हैं कि जमातियों ने ये काम करा है। मतलब आरोप लग, लगने को अपने आप सिद्ध करने का काम किस तरीके से, किस सफाई से करा जाता है, ये चीज़ साफ इस ट्वीट में पता चलती है। और ऐसे एन नंबर ऑफ ट्वीट्स हैं और ट्विटर अकाउंट्स हैं जहां से झूठ और नफरत सुबह शाम दिन रात फैलाया जाता है। और फिर मोदी जी निकल के कहते हैं ब्रदरहुड और यूनिटी, संघ प्रमुख निकल कर कहते हैं कि कुछ लोगों की वजह से सबको ब्लेम नहीं करा जा सकता। तो भाई पहले अपने लोगों को समझा लो आप, और हमारे को भी ये निकल के बता दो गोबर भक्तों कि अब क्या तुम tablighi jamaat के मेंबर से प्लाज्मा लोगे या नहीं लोगे। अगर तुम्हारे को कोरोना वायरस हो गया होगा, तुम्हारे बीवी बच्चे को या तुम्हारे माता पिता को, और तुम्हारे माता पिता या बीवी बच्चे बिस्तर पे अपनी आखिरी सांसें गिन रहे होंगे, तो क्या तुम जमातियों का प्लाज्मा लोगे या नहीं लोगे? हाँ या ना में जवाब देना। अभी के लिए इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो शेयर तो ज़रूर करो। अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा हो तो सब्सक्राइब का बटन दबाओ और मुझे Patreon पे सपोर्ट ज़रूर करो।